सर एस्पी सिंग बगेव जी, प्रदेश सरकार में मेरे सयोगी मंत्रीकाण सी योगेतरु पाल्थय जी, सी थ्रम्मीर म्रजापती जी, मान्य सांसर सी राज़ुमार चाहर जी, लगुत योग भार्थी की राश्टिय अथ्यक्स सी खंस्यापोजा जी, राश्टिय सयुक्त महमुंत्री सी राकेश गर्ग जी, प्रदेश अभ्यक्स सी बगुतुदन दादु जी, रविंद्र सिंग जी, भरत राड़ जी, प्रदेश के अवस्थात्ना रोकेविक्विकास की आयुक्र सी मनोज कुमार सिंग जी, सी यो युदि सीडा सी मयूर माईश्वरी जी, आगरा की महापौर स्रिमती हेमलता दिवाकर जी, जिला पंचैन अध्यक्स निमती मौंजू भदोरिया जी, माने विधाया क्षि पुशोतम खंडेलवा जी, विजैश युहर्य जी, चौदरी बावुला जी, भगवान सिंग कुश्वाहा जी, लगोद्योग भारती से जुड़े भे, प्रदेश भर से और देश के भी अलग-अलग राज्यों से आए भे समियुत जमिगन, और उपस्तित भाईयों बहनों, प्रजवोवी पर, लगोद्योग भारती अपना इस महा दिवेशन को आयुजित कर रही है, प्रदेश की इस ब्रजवोवी पर, आगरा में मैं आप सबका, प्रदेश सासन की ओर से हिर्दे से अभिनतन करता हूँ, स्वागर करता हूँ, मेरे लिए, यह एक महत्तुकूर्ण छण है, जब लगुत्योग भारती से जुड़े वहें, आप सभी उत्यमियों के साथ, पिछले तीन महीने के अंदर तीसरा, एक संबाद करने का उसर मुझे प्राप के बोरा हूँ, आपने सिकम्बर 21 से 25 के बीच में, ग्रेटर नुएडा ने इंटर्नेशनल ट्रेट सो को देखा होगा, लगुत्योग भारती भी उसमें हमारे साथ सहयोगी थी, और आपने देखा होगा कि दुनिया के यानि उत्तर्प्रदेश के बीच, 2000 सेदिक एक्जिबिटर इस पूरे कारेक्टर में भागिदार बने थे, तो फॉरेट बायर्स में भी 500 सेदिक लोगों की सेवागता हुई थी, चार दिनों में पांच लाग सेदिक बायर्स महां पर आये थे, जिन लोगों ने इस पूरे आयोजन को उत्तर्प्रदेश की इस सामर्थे को देखा था। मुझे भी परसों भदोई में इंटरनेशनल कार्बेट एक्स्पो में जाने का उसर प्राप्त हुआ। और वहां के उद्दिन्यों की होनर को देख करके लगा की वास्तों में पहले कैसे इंटरनेशनल कार्बेट एक्सपोर्ट करता है। उनमें से अकेले भदोई मिरजापुर और वारणसी से दस हजार करुण पेका एक्सपोर्ट होता है। भयोगे नो लगूत्यों यह अर्थ विवस्ता की रीड होता है। कम खर्चे में प्रयावरण की सवी मानुकों को पूरा करते वे कम अस्थान पर ज्यादा रोजगार का सिर्जन होना और ज्यादा परिवारों को आर्थिक स्वावलंबन की और अक्रिसर करना यहाँ लगूत्यों के मात्यम से ही संभू हो सकता है। और मुझे बताने में पूसंता है कि उत्तर प्रदेश तो प्राचीन काल से ही इसके आधार भूनी रही है। अलग अलग प्रकार के उत्यम अलग अलग छेत्रों में रहे हैं और उसी को पुनरजीवित करने के लिए प्रधानमंत्री मोधी जी की पेड़ना से हमारी सरकार ने 2018 में और तरप्रदेश के अंदर वन टिस्टिक वन प्रॉड़क्ट की अपनी अभिनो योजना चलाई थी वन टिस्टिक वन प्रॉड़क्ट के मात्यम से परंप्राकत उत्यम को प्रोधसाहन कर देने के लिए उन्हें टेक्नलोजी मिले उन्हें डिजाइन मिले उन्हें पैकेजिंग के लिए प्रशिक्शन दिया जा सके उनके लिए बार्केर भी उनको प्लब्द करवाया जा सके और सरकार से उन्हें हर प्रकार की सुविधाय उप्लब्द हो इसके लिए सरकार के अस्तर पर एक प्रियाज प्रारम्ब हुआ था और आप उसके बहुत अच्छे पैणाम हम सब के सामने हैं हम सब जाते हैं कि आज वन डिस्टिक वन प्रोड़क्त की सभीनों योशना का प्रणाम है कि उत्तर प्रुदेश पिछले पांच वर्से के अंदर अपने एक्सपोर्ड को 200 कुना पढ़ाने में सफल रहा है एक बहत्रीन जिसा में उत्तर प्रुदेश जैसे बिमारू राज्य को आज हम आर्थिक संब्रिटी के एक राज्य के रुप में स्तापित कर लें यहीनी उत्व्यमियों के परिश्रम के प्रणाम शुरूप हम सब के सामने हैं और इसलिए उत्तर प्रुदेश ने 2020 में अपनी MSME policy के अंतरगत इस बात की विवस्ता की MSME policy के अंतरगत अगर कोई उत्योग लगाता है तो एक हजार दिनों तक उसे किसी भी प्रकार की NOC की आउसिकता नहीं वह जाए अपना उत्योग लगाए अपना application सब्मिट कर ले सारी अपचारिकताई अपनी पूर्ड एक हजार दिनों के अंतर हो जाए वहां production प्रारंब करें सारी सुधाई उसे अप्लक्व होती में दिखाई से लिए उत्योग के लिए अच्छा infrastructure हो अटल infrastructure मिसन के अंतरगत या कार्यक के साथ आगे बढ़ रहा है तो प्रदेश ने इसके सामे एक फ्लेटेट फैक्ट्री के कारिक्रम को भी आगे बढ़ाया है आगरा में भी एक फ्लेटेट फैक्ट्री का कॉंप्लेक्स बन रहा है कानपूर में बन रहा है गोरगपूर में बन रहा है एक नए अभ्यान के साथ हमें प्रदेश के इस संभावनाओं को नई उचाईयों तक पहुचाने का कारे करना है और लगुत्योग भारती ने इसके सामें बेहतरी इन प्रियास किया है मुझे याद है जब उप्तर प्रदेश ने अपना Global Investor Summit का आयोजन किया था इसी वर्स के प्रारमों में 10 से 12 फर्वरी के बीश में लखनों में आयोजिन Global Investor Summit में लगुत्योग भारती हमारे साथ सयोगी थी राच्यसरकार के साथ सयोगी थी और उस सयोग का पेणान क्या था कि उत्तरकदेश सरकार को Investor Summit में प्रश्टाव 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 प्रश् वायो वेनो उत्रप्रदेश सरकार इसके सामें केद्र सरकार के साथ मिलकर के निवेश के एक बहतरी इन गंतव्य के रूप में देश की सबसे बड़ी आवादी के राज्य को स्ताफित करने के लिए पूरी प्रतिवत्ता के साथ कारे कर रही है। सरकार के वारा समय समय पर इस प्रकार के कदम उठाए गए है। प्रियास रहा है। कि उत्तर देश जैसे राज्य में अगर हमें उद्योग के अन्पूल वातावर्ण बनाना है इसकी पहली सर्थोती है सुरक्सा। प्रदेश के अंदर अपराद और अपरादियों के परती जीरो टॉलेंज की सरकार की डीटी आज देश के अंदर नजीर मानी चाती है। और हम लोगों ने इस मामले में और ये बज़गुती के साथ इस बास को कहा है। हम सुरक्सा के साथ किसी भी प्रकार का खिलवाड किसी को पे नहीं कमने देंगे। वो कोई भी प्रिक्टिक यो नो हो अगर उसने सुरक्सा के साथ फिरवाड करने का दुस्ताहस किया तो उसको उसका खामियाजा भी हुगतना पड़ेगा और आज आप बेंक्यों होंगे परदेश में सुरक्सा का एक बेंक्तरीन वातावरन है कानून विवस्ता अपने एक लजीर प्रुस्तुत कर रही है तो 2022 की बिधानसवाद चुनाव में पहली बार हुआ है जब कानून विवस्ता किसी राज्य के इंदर चुनावी मुद्दा बने और कानून विवस्ता के मुद्वे पर जन्ता का व्यापक समर्थन एक सिटिंग सरकार के साथ में खड़ा होतावा दिखाई दे यहाँ भी एक अधारण की रूप में हैं सब के सामने है इस ओप्रोइंग विस्तेस में उत्तर प्रदेश की रैंकिंग में हो व्यापक सुदा आप सब के सामने हैं समय समय पर सरकार के वारा के गई रिफॉम यह आपके सामने है प्रदेश के अंदर बनावा लैंड बैंक यह आपके सामने है हर जन्पत में चिलादी कारी और बरिष्ट पुली सदिक्सक के साथ या कमिस्नरी अस्तरपर, मंटलायुत्व और रेंज के पुली सदिकारीयों के साथ उद्यमियों के संबाद के कारिकरम और जो संबाद जो कारिकरम जो जिन समस्याओं का अस्तानी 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 अस्त प्रदान करने वाले जेरी स्कीलर स indication करने वाले हर येद्वारी को भी पांच लाक रुपई की सुरक्सा भीमा का प्रूरत या हुआ है पूरत अपने सब्साश का पहला ओक जीक है जिसने एंसेमी उप्पेमिशकों भी registration के साथ जोड़ करके उसको सुरक्सा बीमा का कवर दिया और मैं चाहूंगा कि यहां हमें इस कारे को प्रात्मिक्ता के आदार पर आगे बढ़ाना होगा दूसरा मेरा आप समूत्यम्यों से एक बात कम्रोध होगा प्रदेश सरकार की बहुत सारी ऐसी नीकिया है जो आपका बहुत बड़ी समस्चा का समाधान कर देखी जैसे MSME Policy के अंतरगत आने वाला कोई भी निवेस आपको एक नया platform प्रप्ड करवाता है लेकिन साथ साथ अगर आप अपने जो निवेस आपने किया है उस निवेस को टेक्नोलोजी के साथ जोड़ने का तो कारे सरकार ने किया ही है चायवाल निवेस सार्थी पोर्टल हो निवेस मित्र पोर्टल हो निवेस होने के बाद ऑनलाइन सेंटिप का पोर्टल हो ये आपको टेक्नोलोजी के साथ जोड़ करके किसी भी प्रकार की भाग दोड से बचाने का एक माध्यम्ट देता ही है लेकिन साथ साथ सरकार ने अभी ब्युस्ता दी है कि कोई जी उत्यमी कहीं भी परेसान नहो हम उसको बेंतर सुरक्सा भी देंगे हर अस्तर पर उसको मदद भी करेंगे लेकिन यहाँ भी हमें समय समय पर समझने क्या हो सकता है कि अगर आपने उत्योग लगाना चाहते हैं या उत्योग लगाया है अस्थानियन्स किसी इंस्ट्ट्यूशन के साथ आपका जुडाओ हो जाए आइटियाई से, पॉलिटेक्निक से, किसी कॉलेज से, किसी विश्व मित्याले से, किसी इस छेत्र से जुड़ेवे संस्तान के साथ वहाँ के बच्चे आपके उत्योग में प्रसिक्शन लेकर के आपको मेंट पावर की आसान उप्लब्टता करा सकते और यूपी सीटा और उत्तर प्रदेश के उत्यों के विकास विभाग है, मेसमी विभाग, इस बात को सुनिशित करेगा कि जिन बच्चों को अगर आप वहाँ पर रखेंगे प्रसिक्शन के दोरान, छे मेने या एक वर्स के प्रसिक्शन के दोरान रखेंगे एक वर्स के वाद साडिफिकर्ट लेकर के वह लड़के जाएंगे जो आपकी रिकारिमेंट होगी, जिनकों आप रखना चाहेंगे, जो आपके लिए उटी होगी, उनकों आप वहाँ रख सकते हैं लेकिन सेज, जाकर के अलग-अलग जगे अपने इस अनवहों का नाप दे सकते हैं लेकिन इस दोरान, जिस दोरान में कारिक करेंगे उस नमें PM intensive scheme या CM intensive scheme के अंतर कर अगर आप उनका registration कराते हैं तो आधा मांदे सरकार देगी, आधा मांदे industry देगा तो मुझे लगता है आपके पास सस्ताधे से आधी कीमत पे आपको manpower बिल जाएगा लेकिन साथ साथ आने वाले समय के लिए हमारे पास अनवहों की एक team भी खड़ी होगी जिने हम धेरे धेरे करके industry के लिए फिर उप्योगी बनाने में उन्हें मदद कर सकते हैं उनके पॉसल विकास में मदद कर सकते हैं हर एक sector में सम्मावनाई बनी भी है अगर हम इन सभी platform का प्योग करते हुए अपने युवाओं बद एक सजिक संधा में प्रिशिक्षिक करते हैं तो इसके बेहतरी प्रेड़ाम हम सब के सामने आएंगे और मैं आपको इस बात के लिए आउस्यों कहूंगा कि प्योसाई के लिए साथ नियत के साथ एक बेहतर संभाद के मात्यम से हम आगे बढ़ेंके तो दुनिया की कोई ताकत आपको एक बड़े उद्यवी बनने से रोक नहीं सकती है आपने यहाँ पर लग उद्योग भारती के मात्यम से इस महाद्युएशन का को आगरा में आउउचिन किया है मैं इसके लिए आप सब को हिलते से धन्यवाद देता हूँ आपकी पूरे आउचिन के प्रतिम्नी सुपकामनाय रख्ट करता हूँ और आपको इस बात के लिए अस्वस्त करता हूँ कि डवालिपजन की सरकार आपको हर प्रकार की सुरक्सा और सुविधा देने के लिए पूरी प्रतिम्नी सुपकामनाय धन्यवाद जय है